Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर छोटी बुनाई का डिजाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिजाइन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। ये डिजाइन बनाने में बहुत ही आसान है, इसे न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस डिजाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, muffler किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको छः के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिजाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। छः के मल्टीपल देखिए, आप इसमें छः फंदे गिन लीजिए, फिर से छः, फिर से छः, फिर से छः, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन उल्टी साइड से शुरू होता है, चार सिलाइयों का डिजाइन है और आठ सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद जब किसी भी प्रोजेक्ट के लिए आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें सीधी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, तो उल्टी साइड से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिजाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई है वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो बॉर्डर के बाद जैसे ही आप यहाँ से स्टार्टिंग करेंगी वही सिलाई मेरी यहाँ से बन रही है। तो ध्यान से देखिएगा, इस डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं चौंतीस फंदे, छः के मल्टीपल करके और चार फंदे एक्स्ट्रा। तीन प्लाई वाली मैंने ऊन ली है और नौ नंबर की इसमें सिलाई यूज की है। तो डिजाइन की पहली सिलाई है और उल्टी साइड है, ध्यान दीजिएगा। पहले फंदे को आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। देखिए एक, अब ये दो और ये तीन, चार, चार फंदे इस तरह से आप उल्टे बनाइए और उसके बाद दो फंदे ऐसे स्लिप कीजिए, एक और ये दो। इन दोनों फंदों को बनाना नहीं है, ऐसे ही स्लिप कर देना है। अब ये चार फंदे उल्टे बनाए हैं, दो स्लिप किए हैं, यही छह फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। तो ध्यान से देखिएगा, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर हम दो फंदे स्लिप करेंगे, एक और ये दो। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करना है। चार फंदे उल्टे बनाइए, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से दो फंदे स्लिप कीजिए, एक और ये दो। फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से दो फंदे हम स्लिप करेंगे, एक और ये दो। बार बार यही छः छः फंदे का डिजाइन रिपीट करना है। चार फंदे उल्टे बनाइए, एक, दो, तीन और ये चार, और दो फंदे इस तरह से आप स्लिप कर दीजिए। यही छः छः फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करिए और लास्ट में आपके फिर चार फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा बना दीजिए, एक, दो, तीन और ये चार। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई, दूसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तो ध्यान से देखिए, पहले फंदे को मैं हमेशा ही दोनों तरफ से उल्टा बुनकर लेती हूँ, जिससे ये किनारी बिल्कुल सीधी सीधी बनती है, मुड़ती नहीं है। अब धागे को पीछे करेंगे, एक फंदे को उल्टा बुन लिया है और ये तीन हम सीधे बुन देंगे। आपका मन करे इसे स्लिप कर दीजिए। तो ये देखिए, ये तीन फंदे हमने सीधे बुन लिए। अब ये जो दो फंदे हमने उल्टी साइड से स्लिप किए थे, धागा अपनी तरफ करेंगे और इन दो फंदों को हम उल्टा बना देंगे। फिर धागे को पीछे करेंगे और ये चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, जो स्लिप किए हुए फंदे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे। बस पूरी सिलाई में आपने ऐसे ही बनाना है। चार फंदे आप सीधे बना दीजिए, जो स्लिप किए हुए दो फंदे हैं इनको आप उल्टा बनाइए। फिर से धागा पीछे करेंगे, एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे बनाएंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, स्लिप किए हुए दोनों फंदों को उल्टा बुन देंगे। फिर धागा पीछे और चार फंदे ये सीधे बनाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ, इन चारों फंदों के बाद हमें धागा अपनी तरफ करना है और इन दो फंदों को हम उल्टा बुन देंगे। लास्ट में आपके चार फंदे होंगे, एक, दो, तीन और इस एस स्टिच को मैं उल्टा बुन दूंगी। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब आ जाइएगा इसकी तीसरी सिलाई और हमारी उल्टी साइड पर। अब ध्यान से देखिएगा, ये चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब ये दो फंदे हमने पहली सिलाई पर स्लिप किए, दूसरी सिलाई सीधी साइड पर हमने उल्टे बनाए हैं। अब तीसरी सिलाई पर इनको हम उल्टा ही बुनेंगे, लेकिन एक फंदे को दो बार लपेट कर, देखिए एक और ये दो, इस तरह से बनाएंगे। फिर से देखिए इस फंदे को लेंगे एक और ये दो बार लपेट कर इसे उल्टा बुन देंगे। अब यही छह फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना है। देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे हमने बनाए, इन दो फंदों को दो बार लपेट कर बनाएँगे। तो ये देख लीजिए, एक और ये दो बार लपेट कर एक फंदा बनाया, फिर इस फंदे को लेंगे एक और ये दो बार लपेट दिया। फिर से चार फंदे नॉर्मल उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इन दो फंदों को हम देखिए इस तरह से एक और ये दो बार लपेट कर बनाया, फिर से एक और ये दो बार लपेट कर उल्टा बनाया। फिर चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर से देखिए एक और ये दो बार लपेट कर बनाया, फिर से एक फंदे को दो बार लपेट कर उल्टा बनाया, फिर चार फंदे हम ये उल्टे बुन लेंगे। अब ये जो दो फंदे हैं इनको हम एक और ये दो बार लपेट कर बना देंगे। लास्ट में आपके चार फंदे होंगे, इनको आप उल्टा बनाइए। तो तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और इसकी उल्टी साइड है। चौथी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे कंप्लीट करेंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे की तरफ ले जाएंगे, एक फंदा ये सीधा बना देंगे। अब देखिए ये वाले जो दो फंदे हैं इन दो के बीच में जाएंगे। तो ये जो हमने लपेट कर बनाया है इसे आगे की साइड से सिलाई पर डाल लेंगे, इन दो फंदों को उतारेंगे और बैक साइड से इनको हम ऐसे करके सिलाई पर ले लेंगे। अब ये वाला फंदा देखिए लपेट कर बनाया था तो लूज हो गया है, इसको अब हम यहाँ डाल देंगे और इन तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। अब इधर के फंदे हमें ट्विस्ट करने हैं, तो ये वाले दो फंदे यहाँ बीच में आएंगे, तो इनमें हम बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे इस तरह से। इस लपेटे हुए फंदे को उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर इसको हम ऐसे डाल देंगे। ये दो हम पीछे से इनके यहाँ पर ले आएंगे, एक, दो और ये तीन। इस तरह से हम इसको ट्विस्ट करके बनाएंगे। अब इसी डिजाइन को देखिए, ये वाले दो फंदे छोड़ दिए हैं और ये छह फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी को आप बार बार रिपीट कीजिए। तो फिर से ध्यान से देखिएगा, इन दो फंदों को छोड़ देंगे, इस लपेटे हुए में आगे से सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे लाएंगे और पलट के आगे डाल देंगे। और ये अब देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीनों फंदों को हमने सीधा बुन लिया। चौथी पूरी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिएगा।
अब इस लपेटे हुए को हम छोड़ देंगे। इन दो फंदे में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे। देखिए, ऐसे टाइट हो तो हल्के से लूज कर लीजिए। अब ये जो लपेटा हुआ है इसे उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर ले लेंगे। इनको बैक साइड से आगे कर देंगे और अब इन तीनों फंदों को हम यहाँ पर सीधा बुन देंगे। तो देखिए फिर से हमने छह फंदे का डिजाइन बनाया है। फिर से इसी को रिपीट करना है। इन दो फंदे को छोड़ देंगे, इस लपेटे हुए में आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो को उतारेंगे, पीछे की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलट के हम आगे ले आएँगे। अब इन तीनों फंदों को हम ऐसे सीधा बना देंगे। अब इन फंदों को फिर से ट्विस्ट करेंगे तो इसे छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में हम सिलाई डालेंगे और ये जो लपेटा हुआ है इसे सिलाई से उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर इसको हम ले लेंगे। अब इन दोनों को यहाँ पर करेंगे और एक, दो और ये देखिएगा तीन, इन फंदों को हमने सीधा बनाया। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करना है। ध्यान से देख लीजिए, इन दोनों फंदों को छोड़ देंगे, लपेटे हुए में सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे, बैक साइड की सिलाई से इसको हम देखिए ऐसे डाल लेंगे और तीन प्लाई वाली ऊन है, इसको आप ध्यान से डालिए और अब इसको हम यहाँ पर डाल देंगे। जब इसको लपेट कर बनाते हैं तो ये थोड़ा लूज हो जाता है। अब इनको हम सीधा बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब इन फंदों को ट्विस्ट करना है तो लपेटे हुए को छोड़ देंगे, बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ पर लाएंगे। इन दोनों को इसके बीच में करेंगे और इन तीनों फंदों को अब हम सीधा बुनेंगे। फिर से फंदे ट्विस्ट करने हैं, दो फंदे छोड़कर लपेटे हुए में आगे से सिलाई डालेंगे, इन दो को बैक साइड की सिलाई पर कर देंगे और इसे पलट के सबसे आगे एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। अब इस फंदे को हम छोड़ देंगे और बैक साइड से इन दो फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर ले आएंगे। अब इन दोनों को इसके आगे करेंगे और इनको अब हम सीधा बुन देंगे। और ये देखिए लास्ट में दो फंदे होंगे, ये एक सीधा आ जाएगा और एस स्टिच को हम उल्टा बुन देंगे। तो ये हमारा चार सिलाइयों का डिजाइन बन गया है। अब फिर से हमें इन्हीं चार सिलाइयों को रिपीट करना है, लेकिन जो फंदे हमने स्लिप किए थे उनकी जगह चेंज हो जाएगी। ये देखिएगा, ये हमारे एक इधर से फंदा आया, एक इधर से, ये वाले दो फंदे हमें स्लिप करने हैं और यहाँ पर ये एक फंदा स्लिप होगा। तो पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिएगा कि कैसे बनाना है।
पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये एक फंदा सीधा। अब ये वाला जो फंदा है तो देखिए ये यहाँ पर आया है, इसको हम स्लिप कर देंगे, इसको बनाएँगे नहीं। अब हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब यहाँ पर देखिएगा एक फंदा इधर से और एक इधर से, ये दोनों यहाँ पर इकट्ठे आपको मिलेंगे। इन दोनों को ऐसे आप स्लिप कीजिए। ये स्टार्टिंग वाले तीन फंदे छोड़कर चार उल्टे बनाए, दो स्लिप किए। इसी छह फंदे के डिजाइन को बार बार रिपीट कीजिए। तो फिर से देख लीजिए, एक, दो, तीन और ये चार फंदे बनाएँगे, दो को स्लिप करेंगे, फिर से चार बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर से दो को स्लिप करेंगे, फिर हम चार फंदे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर दो फंदों को स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट में देखिए आपके तीन फंदे होंगे, इस एक को स्लिप कर दीजिए और लास्ट वाले दो को उल्टा बनाइए। तो पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। बिल्कुल पहली सिलाई के जैसे बनाया है, सिर्फ जो फंदे स्लिप किए हैं उनकी जगह चेंज हो गई है। छठी सिलाई है और सीधी साइड है। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे और इसे एक फंदे को सीधा बुनेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा है, इसको हम ऐसे उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे हमारे स्लिप किए हुए हैं, इनको हम उल्टा बुनेंगे। ये स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़कर ये छह फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी को अब आप बार बार रिपीट कीजिए। एक, चार फंदे हमें सीधे बुनने हैं और ये दो, तीन, चार, फिर धागा अपनी तरफ, इन दो फंदों को उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर धागा अपनी तरफ और ये दो फंदे अब हम उल्टे बुनेंगे, फिर से धागा पीछे और चार फंदे ये सीधे बनाएंगे और फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे। ये दो फंदे एक साथ हैं, स्लिप किए हुए हैं, इनको उल्टा बुनेंगे, फिर चार फंदे सीधे बुनेंगे और ये देखिए फिर धागा अपनी तरफ, यहाँ पर हमारा ये एक फंदा स्लिप किया हुआ, इसको उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे, ये एक सीधा और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई उल्टी साइड पर। अब देखिएगा एक और ये दो फंदे उल्टे बुनने के बाद अब ये वाला जो फंदा है इसे दो बार लपेट कर बनाएंगे। देखिए एक और ये दो।
फिर चार फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। पूरी सिलाई हमें उल्टी ही बुननी है, ध्यान से देख लीजिएगा। अब ये जो दो फंदे हैं, इनको दो बार लपेट कर बनाएँगे, एक और ये दो। फिर से इसको लेंगे, एक और ये दो। फिर चार फंदे बनाएँगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर दो फंदों को हम इस तरह से दो बार लपेट कर बना देंगे। ऐसे करते हुए आपने इस सिलाई को बुन लेना है। और ये देखिए, ऐसे बुनते हुए यहाँ लास्ट में भी आपका ये एक फंदा होगा, इसे दो बार लपेट कर बनाइए और फिर इन दो फंदों को उल्टा बुन दीजिए। तो सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। आठवीं सिलाई पर हमें फंदों को ट्विस्ट करना है। तो देखिए फंदे कैसे ट्विस्ट करने हैं। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे, ये एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। देखिए पहले हमारी जो डायरेक्शन थी इस साइड पे गई थी, अब ये इस साइड पर जाएगी, तो इस लपेटे हुए को छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इसे उतारेंगे और फ्रंट वाली सिलाई पर यहाँ पर हम डाल देंगे। इन दो फंदों को पीछे से लाएँगे और सिलाई पर डाल देंगे। इन तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए यहाँ से हमारी इस साइड पे ये फली गई है। अब देखिए इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे, इन दोनों को छोड़ देंगे, लपेटे हुए में आगे से सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलट के हम सबसे आगे करेंगे। इन तीनों फंदों को सीधा बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर ये हमने छह फंदे पर डिजाइन बनाया है, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो ये देखिए इस लपेटे हुए को छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, इसे उतारेंगे और सिलाई पर आगे डाल लेंगे, इन दोनों को पीछे से डाल देंगे और अब ये तीन फंदे यहाँ पर सीधे आ जाएँगे। फिर से डिजाइन को बुनना है, इन दोनों को देखिए छोड़ देंगे, लपेटे हुए में आगे से सिलाई डाल लेंगे, इन दो को उतारेंगे, इन्हें बैक साइड की सिलाई पर कर देंगे और इसे हम आगे डाल देंगे। अब एक, दो और ये तीन फंदे हम ऐसे सीधे बुनेंगे। अब इस लपेटे हुए को छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे, लपेटे हुए को खोल लेंगे और इस सिलाई पर डाल देंगे, इनको पीछे से आगे कर देंगे। अब ये तीनों फंदे यहाँ पर सीधे बनेंगे। फिर से देख लीजिएगा कि कैसे बनाना है। इन दो फंदों को छोड़ देंगे, इसे सिलाई पर लेंगे, इन दो फंदों को उतारेंगे और पहले बैक साइड की सिलाई पर डाल लेंगे, इसे पलट के सबसे आगे कर देंगे और ये तीन फंदे अब हम सीधे बुनेंगे।
फिर से देखिए, इस लपेटे हुए को छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे। इस लपेटे हुए को फ्रंट वाली सिलाई पर डाल लेंगे, इनको पीछे से लाएँगे और आगे डाल देंगे। ये तीनों फंदे अब यहाँ पर सीधे आ जाएँगे। फिर से देखिएगा, इन दो फंदों को छोड़ देंगे, लपेटे हुए में ऐसे सिलाई लेंगे, इनको उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलट के सबसे आगे, एक, दो और ये तीन फंदे सीधे। अब इस लपेटे हुए को हम छोड़ देंगे और बैक साइड से दो फंदे में सिलाई डाल लेंगे। टाइट हो तो फंदों को आप हल्का सा लूज कर लीजिए ताकि बुनने में आसानी हो जाए। इनको पीछे से लाएँगे और बीच में डाल देंगे। एक, दो और ये तीन फंदे सीधे बनाए। अब देखिए इन दो को छोड़ देंगे, फ्रंट वाली साइड से इस सिलाई में ऐसे लेंगे, इन दो को बैक साइड से इस सिलाई पर डाल देंगे। इसको पलट के सबसे आगे करेंगे। एक, दो और ये तीन फंदे हमने सीधे बुने। अब लास्ट में आपके सिर्फ दो ही होंगे, इसमें से एक को सीधा बनाइए और स्टिच को उल्टा बुन दीजिए। तो ये देखिएगा चार सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो गया है। अब इन्हीं चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। अगर नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग में आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो को आप बैक कीजिए और जैसे मैंने यहाँ से बुनना बताया है सेम टू सेम आप आगे बुनते जाइए। तो फ्रेंड्स इन्हीं चार चार सिलाइयों को जब आप बार बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में से शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.